है वेल्कम बैक आई हैं विबेक बिंद्रा है मैं इंटनाशनल मोडिविशन स्पीकर आई मैं वापस आई हूँ बड़े शक्ति शाली सब्जेट को लेकर के कहीं लोगों ने इसकी डिमांड करी आप लोग बहुत डिमांड करते हैं वीडियो उसकी किसी को भी आप इंप्रेस कंवेंस करना चाहते हैं तीन स्टेप ये देख लीजिए सब कुछ कवर हो जाएगा एंड तक देखेगा विडियो पावर्फुल है क्योंकि हम स्टेप बाई स्टेप चलने वाले हैं तो पहला स्टेप समझ ये बिकम कनेक्टर डिटेक्टर जानते हैं हर एक विक्ति के जीवन में कोई कनेक्टर होता है उसका कुछ ना कुछ कनेक्टर होता है क्योंकि बिजनस लॉजिकल होता है परन्तु लोग एमोशनल होते हैं एमोशनल विक्ति का कुछ ना कुछ कनेक्टर होगा वो जिसके साथ चूते ही आप कनेक्ट हो जाए ठीक उसी प्रकार आर एक व्यक्ति का भी एक emotional connector होता है उसको चूने से उसको connect करने से आपका संबन जल्दी बन जाता है मैं एक उधारन लेता हूँ अगर आप मोबाइल बेशने वाले एक salesman है और आपके counter पे कोई customer आके कहता है बै्टरी low हो जाती है ना तो दिमाग की दही हो जाती है कनेक्टर मिल गया इसका मतलब बैटरी low ने उसको बहुत परिशान कर रखा है उसी connector को पकड़ लीजेगा एक और विकति कहता है फोन हैंग हो जाता है ना तो दिमाग खराब हो जाता है connector मिल गया, इसी connector को पकड़ लेना हर एक विक्ति के जीवन में needs, interest, concern, expectation, समस्याई, चिंताई, परिशानिया यह जो आप देखते हैं, यही से आपको connector मिलता है connector अपने जीवन का नहीं, उसके जीवन का इसका मतलब क्या हुआ, उसके बारे में बात हो रही है आपको interesting नहीं बनना है, interested बनना है come on, interesting नहीं बनना है, interested बनना है interesting लोग जीवन में कुछ नहीं कर पाते लेकिन अगर आप सामने वाले में interested हो जाते हैं तो वो तुरंट आप में interest लेता है लोगों के अलग-अलग connector हो सकते हैं, sports हो सकता है, movies हो सकता है, music हो सकता है, Bhajan Kirtan भी हो सकता है, motivation inspiration भी हो सकता है, tech and gadgets भी हो सकता है, लड़कियों के लिए selfie भी हो सकता है, एक ग्रहनी के लिए cooking की recipes भी हो सकती है, और पहले step में आपको बहुत detail में जाने की अवशक्ता नहीं ह को क्याच करिए कुछ connecting lines को क्याच करिए और connector मिलते ही repeat the connector connector मिलते ही repeat the connector एक powerful टूल आपको बताता हूं parroting paraphrasing one more time come on parroting paraphrasing connector मिलते ही उसको parroting या paraphrasing करके एक दफा repeat कर दीजिए यानि केवल connector ढूनने पर connect नहीं कर पाएंगे आप connector को जब आप repeat करेंगे तो सामने वाला विक्ति सोचेगा ये मुझको समझता है जब mobile हैंग हो जाता है ना तो दिमाग की दहीं हो जाती है और अगर आप mobile बेचते हैं उसको कहते हैं आप बिलकुल ठीक है रहे हैं mobile अगर हैंग हो जाएगा तो कोई भी आदनी परिशान हो जाता है वो आपके साथ connected महसूस करेगा अब वो महसूस करेगा ये मेरी बात को समझ रहा है वो कहता है बैटरी लो हो जाती है तो परिशान हो जाता हूँ आप भी बोले बात तो आप ठीक है रहे हैं बैटरी अगर फोन की लो हो जाए तो आपको परिशानी हो जाएगी बार बार पावर बैंक संबालने पड़ेंगे जब आप उसके कनेक्टर को रिपीट करते हैं उसके अंदर ये confidence आजाता है कि अब आप उसको समझ रहे हैं जब आप उसके कनेक्टर को रिपीट करते हैं वो ये महसूस करता है कि ये भी वही महसूस कर रहा है जो मैं महसूस करना हूँ Actually dealing का level अच्छा करने से पहले feeling का level ठीक करना होगा जब आपकी feeling का level सेम हो जाएगा तो dealing का level अपने आप पूचा हो जाएगा उसकी feeling के साथ अपनी feeling को जोड़िये उसको बोलते हैं connector ढूंड के repeat the connector जो मैंने आपको बताया है parroting और paraphrasing कभी कभी same शब्दों उसकी बात repeat करते हैं कभी कभी paraphrase करके अलग शब्दों उसकी बात repeat करते हैं Because it is not communication, it is communication It is not communication, it is communication Communication is about you Actually किसी भी व्यक्ती को convince करने के लिए कभी उसको convince मत करें अगर आपको convince करने की ज़रोफ पढ़ रही है इसका मतलब आप convince बिल्कुल नहीं कर पा रहे हैं Convince करने के लिए पहली चीज़ जरूरी है उसको बोलते हैं connect करें तो connector ढूंड़िए और connector मिलते ही repeat करें उसको दोहराईए जब आप उसको बोलते है सचिन तंदुलकर तो कमाल है तो आप भी जवाब में बोल सकते हैं ठीक है रहे हैं आप सचिन तंदुलकर वस्तव में कमाल है अगर कोई वेक्ति आपसे कहता है motivational video देखते ही जान आ जाती है तो connector मिल क्या अब क्या कर सकते हैं बात तो ठीक है motivational video देखने जान तो आ जाती है पहली लाइन में आपने connector को detect किया और दूसरी लाइन में आपने connector को repeat किया connector repeat करते ही आप जुड़ जाएंगे क्योंकि वो यह मैसूस करेगा यार इसका भी feeling वही है जो मेरा feeling है पर यह तो पहला step था connector, detector और repeat the connector अब second step पे आप उसके जीवन में और deep जाएंगे अब आप करेंगे उसका rap analysis rap analysis क्या होता है RAPP, recreation, aspiration, profession और problem क्योंकि आप थोड़ा connect हो गए ना शुरुवाती connect हो चुका है अब आप और गहरा उसके जीवन में उतरेंगे यह जो जीवन में उतरना है यह सहनुभूती नहीं है यह परानुभूती है यह सहनुभूती कारता है सहनुभूती मैं आपके साथ खड़ा हूँ कभी भी बुला लेना और परानुभूती कारता है वही महसूस करना जो विक्ति वह महसूस कर रहा है और उसके साथ और detail में जाना उसको क्या अच्छा लगता है, recreation किस से होता है, उसका manurangen किस बात से होता है, उसका manumanjan किस बात से होता है यह सब आपके content पर निर बर नहीं करता, यह सब आपके sincere intent पर निर बर गरता है जितना आप गहरा उतरेंगे उतना डीपर कनेक्ट हो जाएगा और सामने वाला विक्ति आपका फैन हो जाएगा इसलिए अपने जीवन के अनेलिसिस को भी साइड रख दें कई लोग आटो बाइग्राफिकल लिस्निंग करते हैं यानि कि जब भी उनसे आप बात करो तो वो अपने रेफरेंस पॉइंट से सोचते हैं अगर आप उनसे बात करें यार बड़ी तकलीफ हुई मुझे तीन किलोमेटर चलना पड़ा तो वो क्या जवाब देता है अरे तू क्या चला जो मैं चला था या और्टो बाय ग्राफिकल लिस्निंग वाले बिल्कुल एमपेथी परानु भूती को नहीं समझते आप इनको बताओ कि मैं नई जीन्स करें के लाया हूँ तू क्या जीन्स लेगा है जो मैं लेके आया था आप उसको नया मॉबाइल दिखाओ तेरा मॉबाइल 4GB RAM मेरा 6GB RAM है ये लोग कभी भी सामने वाले की feeling को connect नहीं कर पाते इसलिए लोग इनके साथ connect नहीं कर पाते और उत्री उसके जीवन में गहरा उसकी aspirations समझे कि वो जाना कहां चाहता है वो बनना क्या चाहता है उसकी life में intentions और aspirations है क्या उसके professions को समझे उसकी जीवन की current problems को समझे ये वो जगह है जहाँ आप और detail में उतरेंगे चुकि पहले step में आपने connector ढूंडा connector detector बनके आप connect कर गए repeat the connector पर यहाँ पे आप और गहरा उतरेंगे इतना गहरा उतर जाएंगे कि आप उसके जीवन को समझने लगेंगे इससे वो आपको अपने जीवन का एक नजदी की मित्र मानने लगेगा rap analysis बहुत ध्यान से करना होगा बको ध्यानम यानि कि जैसे बगलवा ध्यान रखता है ना बहुत ध्यान से देखता है ठीक उसी प्रकार उसकी आँखों में आँके डालके उसका rap analysis करिए बहुत detail में समझने का प्रयास करिए इसको मैं कहीं बार nice analysis भी कहता हूँ nice analysis का अर्थ किया हूँ need, interest, concern, expectation सामने वाले का need, interest, concern, expectation मेरा नहीं सब अपना बताने में लगे हैं अपना मत बताईए सामने वाले का समझिए जितना आप सामने वाले का need, interest, concern, expectation समझेंगे उतना आपका connect और गहरा हो जाएगा दीरे दीरे अब आप उसकी जीवन में और गहरा impression छोडेंगे और impression छोडने का ही अर्थ होता है impress करना पहले दूश टेप की सफलता के साथ तीसरे टेप समझे लिजिए बिल्डिंग अ लाइफटाइम इंप्रेशन impression करत होता है संसकार impress word impression से ही आता है और जब आप उसकी मानसिक्ता में एक lifetime संसकार create कर देते हैं अब वो आपको जिन्देगी बर नहीं भूल सकता आप सोच रहे होंगे मुझे तो communicate करना नहीं आता मैं lifetime impression कैसे छोड़ूँगा बहुत सरल है it is not about communicate it is communicate it is not about informing people it is about involving people actually जो मेरे तीसरा point है यह मैंने भगवत गीता से लिया है Krishna confirm करते है गीता के अंदर लोगों को याद क्या रहता है संसकार के सील का बनता है अत्यांत सुक अत्यांत दुक अत्यांत सरदी अत्यांत गर्मी अत्यांत मान अत्यांत अपमान अत्यांत लाव अत्यांत हानी यही चीले हैं जो आपके जीवन में एक संसकार बना देती है और लाइफटाइम इंप्रेशन क्रियेट करती है इसको कहीं बार हम मैनेजमेंट में एक्स्ट्रीम कस्टमर डिलाइट भी कहते हैं आपके घर के पास कहीं राशन के दुकाने होंगी पर आप एकी दुकान के पास बार बार जाते हैं आपके घर के आसपास कहीं नाई की दुकाने होंगी बाबर शॉप पर आप उसी एक नाई उसी एक बार बार के पास जाके बार बार अपने बाल कटाते हैं आपके घर के पास कई गाड़ी और बाइक के मेकैनिक होंगे पर आप उसी मेकैनिक के पास बार बार जा करके अपनी बाइक ठीक कराते हैं वो सकता है कि वो बाइक मेकैनिक दूर हो और रस्ते में कई और मेकैनिक शॉप साती हो बड़ा आप उसी के पास जाते हैं क्योंकि उसने वो people skill develop करके आपके साथ एक lifetime impression create किया है कितने लोगों को मैं देखता हूँ वो अपना ना ही बदलना नहीं चाहते हैं क्योंकि उनको एक lifetime experience मिला है पर आप हो सकता है सोच रहे हो कि मैं कैसे lifetime experience create करूँ आपको कुछ ऐसा करना होगा जिस जिस ने वो cricket का मैच देखा उसको आज भी याद है ताजा कि उस मैच में क्या हो रहा था उसको आज भी ताजा याद है कि जिस दिन इंडिया cricket world cup जीती थी तो सड़कों पर लोग निकलाए थे वो आज भी आपको याद होगा कि उस मैच में आपको इसके साथ बैठे थे क्योंकि जब extreme experience होता है तो वो याद रह जाता है लेकिन उसके अगले दिन आप क्या कर रहे थे आपको याद नहीं होगा अमेरिका के अंदर जो ट्विंट टावर जिस दिन उसका बलास्ट हुआ उस दिन एक एक अमेरिकन को याद होगा वो कहां पे था और क्या कर रहा था लेकिन उसके अगले दिन का किसी को याद नहीं होगा उसके पिछले दिन का किसी को याद नहीं होगा और लेकिन उससे पिछले दिन वो क्या कर रहे थे उसके अगले दिन वो क्या कर रहे थे उनको कुछ याद नहीं होगा अगर किसी प्रकार से आप सामने वाले को इंप्रेस करने के लिए डीप इंप्रेशन क्रियेट कर दें ऐसा संस कार क्रियेट कर दें जो किसी ने ना किया उसके साथ बस फिर तो वो आपको पूरा जीवन भर याद रखेगा एक दफ़ा संडे के दिन मैं पड़िवार के साथ गाड़ी पर जा रहा था फिट कर दिया काफी मेहनत करी थी उसने तो मैंने उसको कुछ पैसे देने चाहे तो जानते हैं क्या जवाब दिया साथ पैसा तो मजदूरी का लिया जाता है मदद करने का नहीं साथ मैं मजदूरी का पैसा लेता हूं मदद करने का नहीं इस बात ने मुझे बहुत प्रभावित किया lifetime impression create कर दिया lifetime experience emotion से आता है logic और data से नहीं आता जिस relation में होगा अच्छा emotion वहाँ बढ़ जाएगा बहुत devotion अब मैं सारे वीडियो को आपके लिए summarize करता हूँ सबसे पहला step था identify the connector and repeat the connector connector मिलने के बाद आप उसके जीवन में थोड़ा नस्दीक हो जाएंगे उसके बाद उसका rap analysis करिए उसका nice analysis करिए rap analysis करता उसका recreation उसकी aspiration उसका profession उसकी problem nice analysis करता उसका need उसका interest उसका concern उसका expectation इससे आप उसकी जीवन में और गहरा उतर जाएंगे बड़ा influence create कर पाएंगे जादा उसको impress कर पाएंगे और उसके बाद finally think of something to create a lifetime experience and impression is life जिसका आप उसके ऐसे emotion को छूजाएं जो आप से वो जिन्दगी भर के लिए impress हो जाएं तीसरा step आपको जिन्दगी भर का साथ दे सकता है मेरे corporate clients में से शिकायत करते है Mr. Bindra सारे वीडियो आप हिंदी में क्यों बना रहे है actually मैं हिंदी में वीडियो इसलिए बना रहा हूँ corporate की मदद तो होती रहेगी लेकिन गाउं, कजबा, तालुका, तैसील, छोटे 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 शेहर करते हैं